दोस्तो आशिश नहरा का कहना है कि ये कोई हरानी की बात नहीं है कि हारदिक बांडे की जगह सोर्ग히 कुमारियादफ को T20 टीम का कफ्तान बनाया गया है आशिश नहरा का कहना है कि मुझे इस फैसले पर कोई भी हैरानी नहीं नहीं हुई क्रिकेट में यह सब चीज़े होती रहती है हारदिक बाइंडे थोड़ा हैरान दिरूर भेंगे कि वो टी-20 वेल्लकप में उपकतान थे और उन्हें कफ्तान नहीं मनाया गया लेकिन टीम में एग में कुरच आएने हैं और नहीं सोच आई है हार एक कुरच और कफ्तान की सोच अलग होती है इस समय गौतम गंभीर की सोच सुरे कुमार यादफ की तरह है हारदिक बाइंडे एक बेहतरिन करकेटर है लेकिन कुरच की सोच अलग है